DEV CLASSES SPECIAL में सभी छात्रों का हार्दिक स्वागत है। DEV CLASSES SPECIAL के माध्यम से सभी छात्र कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक की लगभग सभी महत्वपूर्ण विषयों की तैयारी निःशुल्क कर पा रहे हैं। इसके अतिरिक्त परीक्षाओं का समय नज़दीक है, इसलिए हमारी इन ऑनलाइन क्लासों के माध्यम से आपको अनसोल्ड पेपर भी दिए जा रहे हैं। अनसोल्ड पेपरों के अतिरिक्त आज हम बात करेंगे syllabus की, क्योंकि अभी तक हमने संपूर्ण पढ़ाई की, हर चैप्टर पूरा पढ़ा, हर चीज़ों को हमने पूरी तरह पढ़ाया, लेकिन अब समय ऐसा है कि एक माह का समय बचा है। अब आपको सिर्फ पॉइंट टू पॉइंट पढ़ाई करनी है, मतलब जो चीज़ पढ़ना है सिर्फ हम उन्हीं की चर्चाएँ करेंगे, क्योंकि अब संपूर्ण syllabus का टाइम नहीं है। अब समय है आपके पास सिर्फ वो चीज़ पढ़ने का जो आपकी परसेंटेज को बढ़ाए। तो ध्यान दीजिएगा, COVID नाइन्टीन के कारण आपके तीस प्रतिशत syllabus को हटा दिया गया था। तो पहले हम चर्चा करेंगे हटाए गए syllabus की। जितने भी syllabus आपका पूरा अलग कर दिया गया है उस syllabus को आप लिख लीजिए, उसको आपको बिल्कुल भी याद नहीं करना है क्योंकि ये आपके पेपरों में नहीं आएगा। और कई बच्चे डाउट में हैं क्योंकि प्री बोर्ड का पेपर जब बच्चों को मिला है या छमाही पेपर मिला है, जिसे हम अर्धवार्षिक भी कहते हैं, तो उस पेपर में कई बार क्या हुआ है कि वो चीज़ें भी आ गई हैं जो आपकी कटी हुई हैं। तो बच्चों को ऐसा लगता है कि ऐसा ना हो boardexam में भी ऐसा हो। तो आप निश्चिंत रहिएगा, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि जो अर्धवार्षिक की परीक्षा होते हैं वो कहीं ना कहीं प्रिंटिंग प्रेस द्वारा आपके प्रिंट किए जाते हैं और कोई भी दुकानदार उसको प्रिंट करवाता है और विद्यालय वाले उसे परचेज करके आपको देते हैं, जिससे आप लोग का आंतरिक मूल्यांकन होता है। और पेपर अर्धवार्षिक का और प्री बोर्ड का एकमात्र मकसद है ताकि आप आने वाली परीक्षाओं की तैयारी कैसे करें, किस तरह का पेपर आएगा, संपूर्ण syllabus को डिस्कस करना। लेकिन यदि आपको ऐसा लगता है कि छमाही परीक्षाओं में या प्री बोर्ड में हमने ऐसे प्रश्न देखे हैं जो हमारे syllabus में नहीं थे, तो ऐसा ना कहीं boardexam में हो तो ऐसा कहीं कुछ नहीं होगा, क्योंकि boardexam में बहुत ही पारदर्शिता के साथ पेपर तैयार किए जाते हैं, एक एक चीज़ों का ध्यान दिया जाता है। और सबसे बड़ी बात कि ये जो syllabus मैं आपको दिखा रहा हूँ ये UPMSP board की साइट से ही डाउनलोड किया गया है, तो चाहें तो आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आप वीडियो देखेंगे तो और बेहतर रहेगा, क्योंकि हम सारी चीज़ों को समझा सकते हैं। ठीक है, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, ये चीज़ें बिल्कुल नहीं आएंगे। देखिए, हम इसमें बताया गया है दो हज़ार बीस इक्कीस सॉरी इक्कीस बाईस में विद्यालयों में समय से पाठ पठन न हो पाने के कारण समय विचारोपरांत ये तीस परसेंट पाठ्यक्रम की अनुशंसा की गई है। खंड का में बोला गया है क्या क्या नहीं है जो आपको तैयार नहीं करना है। ये आपका स्थिर वैद्युतिकी में ये डेरिवेशन नहीं है।
इसमें किसी एक समान आवेशित पतले गोली खोल के भीतर और बाहर दोनों प्रकार का जो डेरिवेशन था, जिसमें गाउस के नियम से हमें ज्ञात करना था, विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना था, वो चीज़ आपके Course में नहीं है, इसे आपको तैयार नहीं करना है। विद्युत धारा में या धारा विद्युत में ये आपके syllabus में नहीं है। कार्बन प्रतिरोधकों के लिए वर्ण कोड और प्रतिरोधकों का श्रेणी तथा पार्श्वक्रम संयोजन, ध्यान दीजिएगा ये भी हमने आपको करवाया है, श्रेणी क्रम संयोजन और समांतर क्रम संयोजन। समांतर क्रम संयोजन को ही पार्श्व क्रम संयोजन भी कहते हैं, तो ये दोनों आपके syllabus में नहीं है। अगला देखिए विद्युत में से क्या क्या नहीं है हमारे चैप्टर में। विद्युत में से तीसरे पार्ट में खंड में देखिए, विद्युत द्विध्रुव के कारण इसके अक्ष के अनुदिश तथा अक्ष के अभिलंबवत चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, जिसे आप कह सकते हैं अक्षीय स्थिति पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता और निरक्षीय पर, ये चीज़ें हैं इसमें। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय द्विध्रुव के कारण बल आघूर्ण और चुंबकीय अवयव अनुचुंबकीय, प्रतिचुंबकीय, लोह चुंबकीय पदार्थ के उदाहरण सहित और विद्युत चुंबकीय तथा इनकी तीव्रताओं को प्रभावित करने वाले कारक और स्थायी चुंबक, ये आपके इधर से हट चुके हैं। ये तीस परसेंट घटने के बाद में ये आपके Course में नहीं है, तो इन्हें आपको तैयार नहीं करना है। ध्यान दीजिएगा कि जो Course में नहीं है उनको ज़रूर नोट करिएगा, क्योंकि यदि आपने उतना नोट कर लिया तो बाकी सब आपको तैयार करना है। ठीक है, अभी हम डिस्कस करेंगे जो है आपके Course में। अगला देखते हैं शक्ति गुणांक और वाटिन धारा, ये आपके syllabus में नहीं है। कुछ बच्चों ने दिखाया कि अर्धवार्षिक के पेपर में और यहाँ तक प्री बोर्ड के पेपर में भी ये प्रश्न आ गए वाटिन धारा के। तो ध्यान दीजिएगा कि वाटिन धारा आपके syllabus में नहीं है, अगर आए भी हैं तो निश्चिंत रहिए इस वार्षिक परीक्षाओं में नहीं होंगे, तो आपको ये तैयार नहीं करना है। वैद्युत चुंबकीय तरंगें, इसमें विस्थापन धारा की आवश्यकता, ये आपको नहीं तैयार करना है। अब ध्यान दीजिए खंड खा में क्या नहीं है। गोली दर्पण, दर्पण का सूत्र, प्रकाश का परावर्तन, ये आपके Course में नहीं है। हालांकि ये इतना सरल है कि हटा के भी उन्होंने गलत किया है, क्योंकि ये बहुत ही सरल है। अगला प्रकाश का प्रकीर्णन नहीं है। आकाश का नीला वर्ण, इसका मतलब ये प्रश्न आता था कि आकाश का रंग नीला होता है क्यों? सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय आकाश में सूर्य का रक्ताभ प्रतीत होना, ठीक है, तो ये प्रश्न बहुत ही सरल था, लेकिन अब हट गया तो कोई बात नहीं। सूक्ष्मदर्शी तथा दूरदर्शी की विभेदन क्षमता, ध्रुवण, समतल ध्रुवित प्रकाश, बूस्टर का नियम, ब्रस्टर लिखा है, बूस्टर है यहाँ पे, समतल ध्रुवित प्रकाश तथा पोलराइड का उपयोग, ये सब चीज़ें हमने करवाई थी आपको और ये आपकी इस वर्ष Course में नहीं है।
अगला था ध्रुवण, समतल ध्रुवित प्रकाश, बूस्टर का नियम, समतल ध्रुवित प्रकाश, पोलराइट का उपयोग, ये नहीं है। इकाई दूसरे में देखिए, द्रव्य तथा विकिरण की द्वैत प्रकृति, इस चैप्टर में आपका डेविसन और जर्मर का प्रयोग ये नहीं है। प्रायोगिक विवरण न दिया जाए, केवल निष्कर्ष की व्याख्या की जाए, तो ये आपके प्रायोगिक नहीं है, निष्कर्ष पूछे जा सकते हैं इसमें से। अगला है, ये लास्ट में अध्याय दिए गए हैं परमाणु तथा नाभिक, इसमें radio activity, alpha beta gamma किरणें और इनके गुण ये नहीं है। रेडियो एक्टिव छह नियम नहीं है, बंधन ऊर्जा नहीं है, प्रति न्यूक्लियॉन तथा द्रव्यमान संख्या इसमें परिवर्तन, ये भी हमने करवाया, लेकिन ये आपके syllabus में नहीं है। तो आप अपने ज्ञान के लिए पढ़ सकते हैं, लेकिन यदि आपने अभी तक तैयार नहीं किया तो इसे आगे भी तैयार मत करिए, क्योंकि आपके syllabus में नहीं है। इस वर्ष आपको अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए syllabus में ध्यान देना होगा। अगला इलेक्ट्रॉन युक्तियाँ, इसमें जेनर डायोड नहीं है, वोल्टता नियंत्रक के रूप में नहीं है, जेनर डायोड का ये चीज़ आपके syllabus में नहीं है। तो बहुत खुशी हुई होगी आपको ये चीज़ें जान के कि इतनी चीज़ें हमारी हट चुकी हैं, क्योंकि बच्चों ने बहुत तैयारी की है। अब समय आ गया है आपके रिजल्ट का, तो बिल्कुल भी लापरवाही ना हो। क्या कौन कौन से प्रयोग आपके syllabus में नहीं है, प्रयोग देख लेते हैं। उत्तल लेंस का उपयोग करके उत्तल दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात करना, ये आपके syllabus में नहीं है। यू वी तथा एक बटे यू एक बटे वी के बीच ग्राफ खींचकर किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना, ये आपके syllabus में नहीं है। दिए गए प्रिज्म के लिए आपतन कोण विचलन कोण के बीच ग्राफ खींचकर न्यूनतम विचलन कोण ज्ञात करना तथा प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक ज्ञात करना, ये प्रयोग आपके Course में नहीं है। मीटर सेतु द्वारा प्रतिरोधकों की संयोजन के नियमों का सत्यापन आपके Course में नहीं है। अर्ध विक्षेपण विधि द्वारा धारा मापी का प्रतिरोध एवं दक्षतांक ज्ञात करना, ये आपके Course में नहीं है। दिए गए धारा मापी को वांछित परिसर में आमीटर में रूपांतरित करना आपके Course में नहीं है। दिए गए धारामापी को वांछित परिसर के वोल्ट मीटर में रूपांतरित करना, ये आपके Course में नहीं है। जेनर डायोड का अभिलाक्षणिक वक्र खींचना आपके Course में नहीं है। जेनर डायोड के अभिलाक्षणिक वक्र की सहायता से उत्क्रम भंजन वोल्टता ज्ञात करना, ये आपके syllabus में नहीं है। तो ये सारी चीज़ें थी जो आपके syllabus में नहीं थी। अब चलिए चर्चा करते हैं जो चीज़ें हैं, क्या क्या आना है और कहाँ से कितने का आना है। तो ध्यान दीजिएगा, आपको आठ नंबर का आना है स्थिर वैद्युत की खंड एक से, और पहला पार्ट यही है आपका। धारा विद्युत से आएगा सात नंबर का, धारा का चुंबकीय प्रभाव आएगा आठ नंबर का, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण और प्रत्यावर्ती धारा ये से आएगा आठ नंबर का, वैद्युत चुंबकीय तरंगों से चार नंबर का, मतलब कुल पैंतीस नंबर आपको इस खंड से मिलने वाले हैं। और खंड का खा में आपके चार पार्ट हैं। प्रकाश की से तेरह नंबर सबसे ज़्यादा इसी से आने हैं। प्रकाश का द्वैत प्रकृति इसमें से छः नंबर, परमाणु तथा नाभिक से आठ नंबर और इलेक्ट्रॉन युक्ति से आठ नंबर, टोटल पैंतीस नंबर आपको यहाँ से मिल रहे हैं। तो पैंतीस पैंतीस सत्तर और तीस नंबर का प्रैक्टिकल तो ये आपके हो जाएंगे। अब देखिए क्या क्या चीज़ें आना है। अब सभी बच्चे ध्यान दे के ये चीज़ें या तो निशान लगा लें और या तो आप इसे लिख लें, लिख लें तो बेहतर होगा। वैद्युत आवेश, वैद्युत आवेश आपके कोर्स में है, आवेश का संरक्षण है, कूलाम नियम, नियम द्रव बिंदु के बीच ये आपका बल लगना है, ये गलत दिया गया है, कुछ ऐसा होना चाहिए, दो बिंदुओं के बीच लगने वाला बल, इसे कूलाम का नियम कहते हैं, लेकिन यह थोड़ा सा गलत दिख रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, मैंने बता दिया आपको। अगला है इसी में बहुत आवेशों के बीच लगने वाला बल, मतलब दो बिंदुओं से अधिक पे लग रहा है तो अध्यारोपण के सिद्धांत, सतत आवेश वितरण, ये आपके syllabus में है। विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र के आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र रेखाएं ये अलग अलग है, ध्यान दीजिएगा। विद्युत क्षेत्र अलग है, विद्युत आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी लिखते हैं आप लोग, वो अलग है। विद्युत क्षेत्र रेखाएं अलग है, वैद्युत द्विध्रुव अलग है, द्विध्रुव के कारण विद्युत क्षेत्र ये अलग चीज़ है, और एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव पर बल आघूर्ण ये अलग चीज़ है, वैद्युत फ्लक्स ये आपका अलग है। तो ये सारी चीज़ें हमने आपको पढ़ाई हैं। जो बच्चे इंटरमीडिएट में पढ़ रहे हैं, ये जो पढ़ चुके हैं, इनको मैंने ये चीज़ें पढ़ाई हैं और ये चीज़ें आप बेहतर तरीके से लिख सकते हैं। यदि इनमें से कुछ नहीं आता है, आपसे नहीं बनता है, तो आप उसे पूछ सकते हैं, उसको वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। इसी में देखिए और क्या क्या है, गाउस का नियम का सत्यापन भी है इसमें। अनंत लंबाई की एक समान आवेशित सीधे तार और एक समान आवेशित अनंत समतल चादर, इन दोनों पर वैद्युत गाउस के नियम से ज्ञात करना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी। यहाँ पे लिखा नहीं है, अनंत लंबाई के समान आवेशित तार पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता पूछ सकता है, इसमें दिया नहीं गया। वैद्युत विभव आपको पढ़ना है, विभवांतर पढ़ना है, किसी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत विभव पढ़ना है, वैद्युत द्विध्रुव पढ़ना है, आवेशों के निकाय के कारण वैद्युत विभव पढ़ना है, सम विभव पृष्ठ पढ़ना है, दो बिंदुओं के निकाय तथा वैद्युत द्विध्रुव की स्थिर वैद्युत स्थिति ऊर्जा पढ़ना है, चालक तथा विद्युत रोधी पढ़ना है, और किसी चालक के भीतर मुक्त आवेश तथा बद्ध आवेश पढ़ना है, परावैद्युत पदार्थ पढ़ना है, वैद्युत ध्रुवण पढ़ना है, संधारित्र तथा धारित्र पढ़नी है, श्रेणी क्रम पढ़ना है, समांतर क्रम में संधारित्र का संयोजन पढ़ना है, पट्टिकाओं के बीच परावैद्युत माध्यम में होने या ना होने पर किसी समांतर पट्टिका की संधारित्र की धारिता पढ़नी है, संधारित्र में संचित ऊर्जा पढ़नी है। तो खंड का में पहला पार्ट है आपका जो विद्युत का, उसमें से आपको इतनी चीज़ें पढ़नी है। यदि आपको समझ में ना आया हो कोई चीज़ तो आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट और इसे आप निशान लगा लीजिएगा। ठीक है, कोई चीज़ छूट गई हो तो आप फटाफट स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए देखते हैं दूसरा पार्ट, धारा विद्युत। धारा विद्युत में क्या क्या चीज़ें आपकी आनी है, ध्यान से देखते जाइएगा, एक एक चीज़ें हम आपको दिखा रहे हैं।
विद्युत धारा धात्विक लक्षण में वैद्युत आवेशों का प्रवाह, अपवाह वेग, गतिशीलता तथा इनका विद्युत धारा के संबंध ओम का नियम आपके कोर्स में है। वैद्युत प्रतिरोध, अभिलाक्षणिक वैद्युत ऊर्जा और शक्ति, वैद्युत प्रतिरोधकता, चालकता, प्रतिरोधों की ताप निर्भरता, सेलों का आंतरिक प्रतिरोध, सेल का विद्युत वाहक बल तथा विभवांतर, सेलों का श्रेणीक्रम तथा समांतर क्रम संयोजन, किरचॉफ का नियम, इसके अनुप्रयोग, व्हीटस्टोन सेतु, मीटर सेतु, विभवमापी सिद्धांत, विभवांतर एवं दो सेलों के विद्युत वाहक बल की तुलना करने के लिए इसका अनुप्रयोग और किसी सेल के आंतरिक प्रतिरोध की माप। ये चीज़ें आपके syllabus में है जो आपको तैयार करना है। ठीक है, खंड का का जो सेकंड पार्ट है, सेकंड चैप्टर जो भी कह सकते हो। अगले में देखिए विद्युत धारा के अंतर्गत में क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको तैयार करनी है। चुंबकीय क्षेत्र की संकल्पना, ओस्टेड का प्रयोग, बायोसेवर्ट का नियम, धारावाही लूप में इसका अनुप्रयोग, एम्पियर का नियम, इसका अनंत लंबाई के सीधे तार के तथा वृत्ताकार कुंडली में अनुप्रयोग, एक समान चुंबकीय तथा विद्युत क्षेत्र में आवेश पर एक बल, समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही चालक पर बल, दो समांतर धारावाही चालकों के बीच बल, एम्पियर की परिभाषा, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही लूप द्वारा बलाघूर्ण का अनुभव, ये लिखते जाइएगा। चल कुंडली, गैल्वेनोमीटर तथा इसकी धारा सुग्राहिता, इसका आमीटर तथा वोल्ट मीटर में रूपांतरण तथा धारा लूप चुंबकीय ध्रुव के रूप में इनका चुंबकीय आघूर्ण, किसी परिभ्रमण करते इलेक्ट्रॉन तथा चुंबकीय आघूर्ण, तुल्यांकी प्रणालिका के रूप में छड़ चुंबक और चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र। देखिए इतनी चीज़ें हैं जो आपके syllabus में हैं। अगर आपको अभी तक ना क्लियर हुई हो तो इन चीज़ों का आप नोट कर लीजिए, या फिर ऐसा करिए कि इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और आप इसको आप लिख लीजिएगा। लेकिन ये चीज़ें आपके syllabus में हैं, इनमें से मैक्सिमम चीज़ें हम आपको करवा चुके हैं। तो जो भी बच्चे अभी तक तैयारी ना किए हों, जिनका तैयार ना हो, लिखा ना हो, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है। आप अपने क्लास के अनुसार अपनी लिंक की प्लेलिस्ट खोलिए और उसमें जाकर सारे विषय को तैयार करिए। और इसके साथ साथ हमने आपको एक ऐसा वीडियो और भी दिया है जो पिछले दस वर्षों के सेट को मिलाकर बनाया गया है और उस वीडियो में सारे वो प्रश्न दिए गए हैं। यदि आप उतना भी तैयार कर लेते हैं जितने प्रश्न बताए गए हैं तो भी आप परीक्षाओं में 80 से पचासी परसेंट नंबर तक आराम से पहुंच सकते हैं। इसी में देखिए अगला है वैद्युत चुंबकीय प्रेरण।
तथा प्रतिवर्ती धाराएं। इसमें से क्या क्या है आपके syllabus में? वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के फैराडे के नियम, प्रेरित ईएमएफ मतलब विद्युत वाहक बल तथा धारा, लेंज का नियम, भंवर धाराएं, स्वप्रेरण तथा अन्योन्य प्रेरण, प्रत्यावर्ती धारा, प्रत्यावर्ती धारा तथा वोल्टता के शिखर का वर्गमाध्य मूल मान, प्रतिघात, प्रतिबाधा, एलसी दोलन, श्रेणीबद्ध एलसीआर, परिपथ अनुनाद और एसी परिपथियों में शक्ति, एसी जनरेटर तथा ट्रांसफार्मर। इतनी चीज़ें आपके चौथे वाले पार्ट से हैं, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण और प्रत्यावर्ती धाराओं से। खंड का का जो लास्ट पार्ट है वैद्युत चुंबकीय तरंगे, इससे भी देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें आ सकती हैं, किस किस टॉपिक से वैद्युत चुंबकीय तरंगों से आ सकती हैं। इनके अभिलाक्षणिक वैद्युत चुंबकीय तरंगों की अनुप्रस्थ प्रकृति से आ सकते हैं, वैद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम और इनके उपयोग में विषय में मौलिक तत्व इसमें से आपका आ सकता है। इस प्रकार ये हमारा खंड का समाप्त होता है। तो सभी बच्चे ध्यान दें कि समय के अभाव में अब आप लोगों को वो चीज़ तैयार करनी है जो चीज़ें आपकी कम से कम समय में तैयार हो जाएं और अधिक से अधिक नंबर प्राप्त हों। खंड खा में देखिए क्या क्या आ सकता है। सबसे पहले तो प्रकाश की में देख लीजिए, सबसे ज़्यादा इसी से आना है। प्रकाश का अपवर्तन आना है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन आना है, इसके अनुप्रयोग आना है, प्रकाशिक तंतु आना है, गोलीय पृष्ठों पर अपवर्तन आना है, लेंस के बारे में पूछ सकता है, पतले लेंस का सूत्र आना है, लेंस मेकर सूत्र आना है, आवर्धन आना है, लेंस की शक्ति आना है, गोल संपर्क में रखे पतले लेंसों का संयोजन आना है, लेंस और दर्पण का संयोजन आना है, प्रिज्म से होकर प्रकाश का अपवर्तन और पर्यवेक्षण ये आपका आना है। ठीक है, तो इतनी चीज़ें थी इसमें। और अगला देखते हैं इसी में प्रकाशिक यंत्र मानव नेत्र आना है। प्रकाशिक यंत्र के अंतर्गत में प्रतिबिंब का बनना तथा समांजन क्षमता आनी है, लेंस द्वारा दृश्य दोषों का संशोधन आना है और सूक्ष्मदर्शी तथा खगोलीय दूरदर्शी आना है। इनकी आवर्धन क्षमताएं पूछ सकता है। और तरंग प्रकाश की तरंग तथा हाइगेंस का सिद्धांत आना है। तरंगकाओं के उपयोग द्वारा इनकी समतल का सम ये आना है। पृष्ठों पर परावर्तन अपवर्तन आना है। हाइगेंस सिद्धांत के उपयोग द्वारा परावर्तन तथा अपवर्तन के नियमों की सत्यापन आना है। व्यतिकरण आना है। यंग का द्विध्रुवी प्रयोग आना है। फ्रिंज की चौड़ाई आना है। इसका व्यंजक भी आना है। कला संबद्ध स्रोत भी आने हैं और प्रकाश का प्रतिपालित व्यतिकरण की आना है। एकल झिल्ली के कारण विवर्तन आना है। केंद्रीय उच्चिष्ट की चौड़ाई ये आना है। तो ये आपका था प्रकाश के अंतर्गत में क्या क्या आ सकता है। जिन बच्चों ने लिख लिया हो बहुत अच्छी बात है, और जे जो आपका तैयार हो तो ठीक है, जो चीज़ आपकी तैयार ना हो तो आप हमें बताइए, हम उस विषय का उस टॉपिक का वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे जिससे आप उन चीज़ों को सीख सकें। आपका बेहतर रिजल्ट बने इसके लिए हम बिल्कुल प्रतिबद्ध हैं। आप लोगों का कितना सहयोग रहता है, कितने मैक्सिमम दोस्तों को आप शेयर करते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है।
अगला देखते हैं इसी में, ये आपका प्रकाश समाप्त हो गया। आगे हमारा द्रव्य तथा विकिरण की द्वैत प्रकृति, इसमें से आपका आना है विकिरण की द्वैत प्रकृति आनी है, प्रकाश विद्युत प्रभाव आना है, हर्ट्ज तथा लेनार्ड परिचरण आना है, आइंस्टीन प्रकाश विद्युत समीकरण आना है, प्रकाश की कणात्मक प्रकृति आना है, द्रव्य तरंगें और कणों की तरंगात्मक प्रकृति और दे ब्रोगली संबंध, इतनी चीज़ें आपकी आनी हैं। इसके बाद में अगला है परमाणु तथा नाभिक से आठ अंक मिलने हैं आपको। क्या क्या आएगा इसमें? अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग आएगा, बहुत ही सरल है आपका। परमाणु का रदरफोर्ड मॉडल आएगा, बोर मॉडल आएगा, ऊर्जा स्तर आएंगे हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के, नाभिकों की संरचना एवं आकार आएगा, परमाणु द्रव्यमान समस्थानिक समभारिक आएंगे, समन्यूट्रॉनिक आएंगे, द्रव्यमान ऊर्जा संबंध आएगा, द्रव्यमान क्षति आएगी, द्रव्यमान विघटन और संलयन आएगा। इतनी चीज़ें आपकी यहाँ से आनी हैं। और सबसे लास्ट है हमारा इलेक्ट्रॉन युक्तियाँ, इसमें से क्या क्या आएगा? ठोसों में ऊर्जा बैंड आएगा, चालन आएगा, चालक आएगा, कुचालक आएगा, अर्धचालक आएगा, अर्धचालक डायोड वन फाइव ये आएगा, अभिलक्षण वक्र जिसे कहते हैं आप। और इसके बाद में आपका बचा क्या, डायोड दृष्टिकारी के रूप में एलईडी जिसे बोलते हैं आप, और फोटो डायोड और सेल। तो बड़ी खुशी की बात है कि आपका जो syllabus है तीस परसेंट कम होने के बाद में इतना बचा है, और इस तीस परसेंट syllabus को हटाने के बाद में आपके पास एक महीने का भी पूरा समय नहीं बचा कायदे का, जिसमें से आप तैयारी कर सकें। तो ध्यान दीजिएगा, एक भी दिन आपको बर्बाद नहीं करना है, एक भी घंटा आपका बर्बाद न जाए, ज़्यादा से ज़्यादा आपका समय पढ़ाई में जाए। और प्रयास करिए कि आने वाले एक महीनों के अंतर्गत में कम से कम तीन से चार सालों के अनसोल्ड पेपर आपको हल करने हैं। यदि आप इतना कर लेते हैं तो ये मान के चलिए कि आपके अस्सी से नब्बे प्रतिशत नंबर कोई नहीं काट सकता है। और यदि आपने दस वर्षों का अनसोल्ड हल कर लिया है तो मान के चलिए कि पंचानवे परसेंट से ऊपर नंबर आपके पक्का आएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं एग्जामिनर को भी अनुभव हो जाता है कि आप वो किस प्रकार आपसे परीक्षा लेना चाहता है, और कहीं ना कहीं आपका भी स्टेटस चेंज होता है, क्योंकि बार बार एक जैसी परीक्षाओं से और बिना तैयारी किए हुए पढ़ने से कोई मतलब नहीं। लेकिन इस बार आप syllabus से पढ़ाई कीजिए और नो डाउट आपके बहुत अच्छे पेपर आएंगे। कौन कौन से देखिए, कैसे कैसे मूल्यांकन होता है देख लीजिए, कहाँ कहाँ से कैसे कैसे नंबर मिलते हैं आपको।
यहाँ प्रयोगात्मक परीक्षाओं के लिए है, बोला गया कि समय चार घंटे का है। इसमें चार घंटे का समय आपको लग सकता है जहाँ भी आप प्रैक्टिकल देने जाएंगे। अधिकतम अंक आपको कितने मिलने हैं? तीस नंबर मिलने हैं। कैसे मिलना है? कहता है इसमें कोई भी दो प्रयोग, खंड का में एक और खंड का में एक, ठीक है, यदि ये दो प्रयोग आपने किए हैं तो आपको दस नंबर इसमें से मिलेंगे। और प्रयोग पर आधारित मौखिकी, मतलब यदि आपने कॉपी बना ली है तो आपको दस नंबर तो वहाँ से मिल जाएंगे। और उसके अंतर्गत में अगर आप बताते हैं तो पाँच नंबर यहाँ से हो गया, तो आपके पंद्रह नंबर ये हो जाते हैं। और आंतरिक मूल्यांकन का मतलब प्रोजेक्ट रिकॉर्ड अगर आपका तैयार है तो चार नंबर मिलेगा। प्रोजेक्ट कार्य व उस पर आधारित मौखिक चीज़ें तैयार हैं, यदि एग्जामिनर आपसे पूछता है आप बताते हैं, चार नंबर यहाँ से मिलेंगे। और सत्रीय कार्य सतत मूल्यांकन, ये तीन नंबर आपके यहाँ से मिलते हैं। तो आठ चार बारह और तीन पंद्रह, इस प्रकार पंद्रह और पंद्रह तीस नंबर आपके यहाँ से क्लियर हो जाते हैं जो आपको मिलने मिलने हैं। और इसके बाद में इसमें से कई चीज़ें और भी शामिल होती हैं। प्रत्येक प्रयोग के पाँच अंक का विवरण निम्न होगा। पाँच अंक का जो विवरण है वो निम्न है। क्या है? नंबर एक, क्रिया क्रियात्मक कौशल और उपकरण का सामंजस्य व परीक्षण कौशल, ये आपका एक नंबर का है आपका। परीक्षणों की पर्याप्त संख्या, परीक्षणों की पर्याप्त संख्या, ऐसा नहीं कि प्रयोगशाला वो सॉरी फाइलों में एक ही प्रयोग लिखकर चले गए आप, ऐसा नहीं है। तो परीक्षणों की पर्याप्त संख्या और उचित सारणी अगर आपने बनाई है तो एक नंबर आपको वहाँ से बनेगा। गणनात्मक कौशल व ग्राफ, यदि ग्राफ वगैरह बनाया है तो आपको एक नंबर वहाँ से मिलेगा। परिणाम निष्कर्ष अगर आपने शुद्ध लिखे हैं तो एक नंबर वहाँ से मिलेगा। और आरेख आपके सही बने हैं, मतलब परिपथ किरण आरेख, तो एक नंबर आपका वहाँ से मिलेगा। तो ये जो पाँच नंबर का आपका ब्यौरा ये वाला है, जिसमें लिखा था ना ऊपर आपका प्रयोग पर आधारित, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखी जाएंगी। ठीक है, ये तो थे प्रयोग जो आपका जिस तरह से होना है। और प्रयोगात्मक में कौन-कौन सी आपको चीज़ें दी गई थी जो आपके पास है। वार्षिक परीक्षा के समय छात्र द्वारा प्रस्तुत रिकॉर्ड निम्नवत होने चाहिए। क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए? कम से कम आठ प्रयोग होने चाहिए जो छात्र ने किए हों। मतलब दो खंड होते हैं आपके Physics में, खंड का से चार और खंड खा से चार, मतलब आठ प्रयोग आपके होने चाहिए जो आप रिकॉर्ड जमा करेंगे। पहला क्या है, जो प्रयोग आपके Course में है, चल सूक्ष्मदर्शी तथा कांच के गुटके का अपवर्तनांक ज्ञात करना है, ये आपके syllabus में है। नंबर दूसरा, समतल दर्पण तथा उत्तल लेंस द्वारा किसी द्रव्य का अपवर्तनांक ज्ञात करना, ये आपके syllabus में है। अगला प्रयोग, अवतल दर्पण के प्रकरण में यू के विभिन्न मानों के लिए वी का मान ज्ञात करके अवतल दर्पण की फोकस दूरी ज्ञात करना, ये आपके syllabus में है।
आमीटर तथा वोल्टमीटर द्वारा ओम के नियम का सत्यापन करना तथा तार के पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध ज्ञात करना, यह आपका कोर्स में है। और उत्तल लेंस का उपयोग करके अवतल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना, ये आपके कोर्स में है। विस्थापन विधि से उत्तल लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना आपके कोर्स में है। मीटर सेतु द्वारा दिए गए तार का प्रतिरोध ज्ञात करके उसके पदार्थ का विशिष्ट प्रतिरोध ज्ञात करना आपके कोर्स में है। वोल्ट मीटर तथा प्रतिरोध बॉक्स की सहायता से किसी सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करना ये आपके syllabus में है। विभव मापी द्वारा दिए गए दो प्राथमिक सेलों की विद्युत वाहक बलों की तुलना करना ये आपके syllabus में है। और विभव मापी तथा दिए गए प्राथमिक सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करना ये आपके कोर्स में है। और पीएन डायोड का अभिलाक्षणिक वक्र खींचना तथा अर्घ अभिनति अग्र अभिनति प्रतिरोध ज्ञात करना ये आपके कोर्स में है। और आपका लास्ट है किसी उभयनिष्ठ उत्सर्जक पीएनपी या एनपीएन ट्रांजिस्टर के अभिलाक्षणिक अभिलक्षणों का अध्ययन करना तथा धारा एवं वोल्टता के लाभधियों का मान ज्ञात करना। तो ध्यान दीजिएगा, ये सब आपके कोर्स में था जो हमने आपको बताया। एक एक चीज़ों का बड़ी ठीक तरीके से बताया गया है। ये जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये वीडियो और ये syllabus यदि आप पूरी तरह देखे हैं तो ध्यान दीजिएगा, आप अपने परीक्षाओं में कम से कम 20% नंबर और बढ़ा सकते हैं। मतलब इस एक महीने में यदि आप तैयारी को इस ढंग से कर लेंगे तो कम से कम 20% नंबर आपके और बढ़ जाएंगे। अगर 60% में आपको लगता है आप पास होंगे तो आपका 80 से कम नहीं आने वाला। अगर आप 80 वाले हैं तो नब्बे पचानवे से के आसपास पहुंचेगा। बस आपको वही चीज़ें देखनी है जो आपके syllabus में है। धन्यवाद। आज इस वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे। आप सभी बच्चे, जितने भी बच्चे कक्षा बारहवीं के हैं जो इस वीडियो को देख रहे थे, आप सभी बच्चों से एक विशेष अनुरोध है, यदि आपको लगता है कि हमारे द्वारा कुछ बेहतर हो पा रहा है, हमारा प्रयास लगातार है और आप हम लगातार सफल भी हो रहे हैं उसमें, हमारी बात बच्चों बच्चों तक पहुंचे, इसके लिए आपका सपोर्ट हमें अति आवश्यक है। तो आप इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें और उन दोस्तों की भी जिम्मेदारी है जो आप जिन्हें आपने भेजा है कि वो अपने कम से कम सभी दोस्तों को करें। इस प्रकार हम मैक्सिमम बच्चों तक पहुंच सकते हैं, अपनी बात रख सकते हैं और आने वाली परीक्षाओं में आपको अच्छे अंक अर्जित करवाने में आपकी मदद कर सकते हैं। धन्यवाद।